Aakarshan ka Khel दूसरा। लोग जाने अनजाने में लगातार हमें प्रभावित कर रहे हैं। हम जो कर रहे हैं इसमें हमारी मर्ज़ी कम, लोग जो कह रहे हैं उसका असर ज़्यादा नज़र आता है। बहुत बार हम समझ जाते हैं कि कोई हमें नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है और हम उनका विरोध भी करते हैं, लेकिन प्यार, आकर्षण, प्रलोभन की बात आती है तो हम जानबूझकर धोखा खाते हैं। लोगों को बेवकूफ़ बनाना आसान है, मुश्किल है उनको समझाना कि वो बेवकूफ़ है। औरत जानती है मर्द से ताकत का मुकाबला नहीं किया जा सकता, इसलिए वो भावनात्मक रूप से हमला करती है। भावना का वार ऐसा होता है कि कभी-कभी मर्द इतना भावुक हो जाते हैं कि वो तर्कसंगत रूप से सोचने में असमर्थ हो जाते हैं। प्यार में अक्सर लोग मूर्खतापूर्ण काम करते हैं जो वो सामान्य रूप में नहीं करते हैं। वो जोखिम लेते हैं, अपनी भावनाओं को खुलकर व्यक्त करते हैं। देखो, प्यार शब्द का अर्थ ही होता है भटकाना, बहकाना। औरत जानती है वासना में डूबे हुए व्यक्ति को नियंत्रित करना कठिन है और एक बार संतुष्ट होने पर वो आसानी से औरत को छोड़ सकता है, लेकिन प्यार में पड़ा हुआ इंसान हमेशा नियंत्रित रहता है। इसलिए औरत कामुक मर्द, मर्द की कामुक इच्छा वासना को गलत बताती है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि मर्द उनके नियंत्रण से बाहर चला जाए। सीधे तौर पर मर्द को कामुक होना चाहिए क्योंकि उसे बहुत सारे लक्ष्य पूरे करने होते हैं, लेकिन औरत मर्द को सारे लक्ष्यों से भटकाकर कामुक इच्छा को लक्ष्य बनाने में मजबूर करती है। मर्द को लगता है नियंत्रण उसके हाथ में है, लेकिन उसे हमेशा कोई औरत नियंत्रित करती है। मर्द जितना भी चाहे वो आकर्षण के इस खेल से बच नहीं सकता, क्योंकि कोई हमें प्यार करे ये भी एक नशा है। हम खुद को दूसरे से अलग बेहतर समझने लगते हैं। मर्द बस अपनी इच्छा को मजबूत बना सकता है, लेकिन जब इच्छाओं का बांध टूटता है तो वो खुद को आकर्षण की दुनिया में पाता है। प्यार का नशा ना मिले तो शराब का नशा करता है, और ये भी औरत की दुनिया है। लेकिन एक खुशखबरी है, आकर्षण के खेल में मर्द औरत से बेहतर खेल सकता है, बस वो प्यार में ना पड़ जाए, फिर वो किसी भी औरत को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। आकर्षण के खेल को सीखने के लिए रंग, रूप, चरित्र, शारीरिक सुधार की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये सुंदरता का खेल नहीं, ये मनोवैज्ञानिक खेल है। इसमें ज़रूरी है दुनिया को अलग नज़रिए से देखने का, और इसमें कोई भी पारंगत हो सकता है। एक शिकारी का व्यवहार जटिल और बहुआयामी होता है। यह सामाजिक प्रभाव, आंतरिक संघर्ष और अन्य कारकों का मिश्रण हो सकता है। यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि यह व्यवहार हमेशा नकारात्मक नहीं होता है और एक शिकारी गहरे और सार्थक संबंध बनाने के लिए सक्षम होता है। अपने कौशल और केवल शयन कक्ष तक सीमित रखने के बजाय उन्हें हर जगह उपयोग करें। दुनिया को अपना मंच बनाएं, हर मुलाकात को एक अवसर समझें। अनुभव और अभ्यास से अपने आत्मविश्वास, आकर्षण और एक अद्वितीय मोहकता का विकास करेंगे जो लोगों को आपकी ओर आसक्त कर देगी। शिकारी जीवन के योद्धा होता है जो प्रत्येक मुठभेड़ को एक चुनौती और प्रत्येक विजय को एक पुरस्कार मानता है। वे मनोवैज्ञानिक रणनीति, आकर्षण की कला में कुशल होते हैं और वे अपनी इच्छाओं को प्राप्त करने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार होते हैं। शिकारी धैर्यवान, राजनीतिक और लक्ष्य केंद्रित होता है। वे हर व्यक्ति को एक चुनौती के रूप में देखते हैं और उसे जीतने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। सबसे पहले लक्ष्य के मन में विजय पाने के लिए उन्हें सुरक्षा देता है और सुनहरे भविष्य की कल्पना को आकार देता है। इससे औरत प्रतिरोध नहीं करती और आसानी से शारीरिक समर्पण कर देती है।
एक शिकारी प्यार को जंग के मैदान के रूप में समझता है। वो प्यार में नहीं पड़ता। लड़की शिकारी की दीवानी होती है क्योंकि वो हर नए तरीके से उसे पटाने की कोशिश करता है। लेकिन प्यार में पड़ा हुआ इंसान कभी कोशिश नहीं करता। वो रोता है, इंतज़ार करता है, इसीलिए वो हमेशा हारता है। देखो, प्यार कोई जादू नहीं है, ये मनोवैज्ञानिक खेल है। लक्ष्य को समझकर उचित रणनीति बनानी पड़ती है। इसमें जीतने के लिए इसे गंभीरता से ले और मेहनत करें। एक शिकारी मनोविज्ञान की गहरी समझ रखता है, विशेष रूप से आनंद की इच्छा और लोगों को कमज़ोर करने की क्षमता का उपयोग करते हैं। वे दूसरों को आकर्षित करने के लिए, नियंत्रण करने के लिए कुशल होते हैं, जिसमें उन्हें कई फायदे मिलते हैं। लोग लगातार आनंद की तलाश में रहते हैं। दोस्त और प्रेमी पूरी तरह से नहीं मिल पाते। शिकारी इसी कमी को पूरा करने का वादा करते हैं, रोमांच और रोमांस का लालच देते हैं। देखो, खुशी का अनुभव लोगों को खुला और कमज़ोर बना देती है। शिकारी इसका फ़ायदा उठाते हैं, दूसरों को नियंत्रित करते हैं और अपनी इच्छाओं को पूरी करते हैं। शिकारी जीवन को एक रंगमंच के रूप में देखते हैं, जहां हर व्यक्ति एक अभिनेता है। अधिकांश लोग अपनी भूमिकाओं में सीमित मानते हैं, जिसके फलस्वरूप वो वे दुखी रहते हैं। शिकारी इसके विपरीत किसी भी रूप में ढल सकते हैं और अनेक भूमिकाएं निभा सकते हैं। शिकारी धोखे का रूप है, लेकिन लोग गुमराह होना चाहते हैं, बहकाए जाने के लिए लालायित रहते हैं। यदि ऐसा नहीं होता तो शिकारी को इतने इच्छुक शिकार नहीं मिलते। किसी भी नैतिकता से मुक्त होकर शिकारी के चंचल दर्शन को अपनाने से बाकी सब आसान और स्वाभाविक हो जाता है। आकर्षण का खेल उन लोगों के लिए है जो दूसरों को अपनी ओर आकर्षित करना और प्रभावित करना सीखना चाहते हैं। ये आपको रणनीति और तकनीकों से भर देगी जो आपको किसी भी स्थिति में सफल होने में मदद करेगी। आकर्षण के खेल को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहला है मानव प्रकृति। यहाँ नौ तरह के चरित्रों और उनके विपरीत चरित्रों का वर्णन किया गया है। आप में क्या आकर्षक है ये जानने में ये मदद करेगी। दूसरा है पटाने के तरीके। इसमें 24 तरीके बताए गए हैं जो आपको लोगों को आकर्षित करने और उनके प्रतिरोध को तोड़ने और उन्हें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने, प्रेरित करने में मदद करेगा। महत्वपूर्ण तत्व। आकर्षण के खेल में दो तत्वों पर जोर दिया गया है। सबसे पहला है आत्म जागरूकता। आपको यह समझने की आवश्यकता है कि आप में क्या आकर्षक है और आप दूसरों को कैसा प्रभाव डालते हैं। दूसरा है लक्ष्य निर्देशन। आपको यह जानने की आवश्यकता है कि आप किसको आकर्षित करना चाहते हैं और आप उससे क्या हासिल करना चाहते हैं। विभिन्न प्रकार के शिकार। आकर्षण के खेल में अठारह तरह के आसान शिकारों का वर्णन किया गया है। यह आपको यह समझने में मदद करता है कि प्रत्येक व्यक्ति की क्या ज़रूरत है और क्या इच्छाएं होती है, ताकि आप उन्हें पूरा करने के लिए अपनी रणनीति को तैयार कर सकें। अतिरिक्त टिप्पणी। आकर्षण का खेल में दी गई रणनीतियों का उपयोग नैतिकता और सम्मानजनक तरीके से किया जाना चाहिए। आकर्षण का खेल पाठकों को चेतावनी देता है कि वे यांत्रिक प्रलोभन ना बने जो केवल हेरफेर और धोखे का उपयोग करते हैं।
सफलता निश्चित नहीं है, लेकिन पुस्तक आपको सभी संभावनाओं को बढ़ाने के लिए आवश्यक उपकरण प्रदान करती है। यह पुस्तक उन लोगों को अनुशंसित है जो दूसरों को प्रभावित करने और आकर्षण करने की क्षमता में सुधार करना चाहते हैं, अधिक आत्मविश्वास और सामाजिक रूप में सक्षम बनना चाहते हैं, रिश्तों और संचार में अधिक सफल होना चाहते हैं, आकर्षण और मनोविज्ञान के बारे में अधिक जानना चाहते हैं। शिकारी बनने के लिए अपने विचारों के प्रति खुले रहना चाहिए, स्वतंत्र रूप से सोचना चाहिए और विभिन्न दृष्टिकोण का मनोरंजन करना चाहिए। यह हमें डर या पूर्वाग्रहों से मुक्त होकर सोचने और बुद्धिमानी से नियंत्रण लेने में प्रोत्साहित करता है।